Welcome to Shreeji food मैं हूँ मनीषा ठक्कर। आज हम टमाटर की चटनी या टमाटर का रायता किस तरह से बनाना है वो देखेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले दो चम्मच जितना तेल गरम करने के लिए रखें। तेल जब गरम हो जाए, उसके बाद इसमें थोड़ा जीरा डालें। अब गैस की आंच धीमी करके इसमें 250 ग्राम टमाटर डालेंगे। तो टमाटर को धो के इस तरह से दो टुकड़ों में कट कर लेना है। फिर इसे ढककर धीमी आंच पर पकाना है। एक से दो मिनट के बाद इसे पलटा देंगे और इसी तरह से टमाटर को पलटाते हुए हमें पका लेना है। थोड़ी देर के बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें और इसे पलटा दे। जब टमाटर अच्छी तरह से पक जाएगा, तब आसानी से इसका छिलका इस तरह से निकल जाता है। तो सारे टमाटर के छिलके निकाल देंगे और फिर टमाटर को मैश कर लेना है। फिर इसमें एक चम्मच चीनी डालें। चीनी की क्वांटिटी आप अपने घर के स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके थोड़ा ठंडा होने देना है। जब ये मिश्रण ठंडा हो जाए, उसके बाद इसे कटोरी में निकाल ले और इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करें। तो सबसे पहले इसमें बारीक कटी हुई ककड़ी डालें, फिर थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़े Chilli flakes, थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर और कलर के लिए थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। आप इस चटनी या रायते को रोटी, पराठा या पूरी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस तरह से ये टमाटर का रायता बनाकर ज़रूर ट्राई करें।